नमस्कार साथियों, एक बहुत ही विशेष मुद्दे पे आप सभी के साथ में आज मिल रहा हूं। पूरा जहां पे भी देखो हर किसी के जवाब पे बस एक ही नाम, यूक्रेन और रसिया का विवाद। आखिर क्या है ये यूक्रेन और रसिया का विवाद, कहां से इस विवाद का शुरुआत हुआ है और पूरे विश्व में जो आज ये विवाद फैल चुका है इसका असर भारत पे क्या पड़ने वाला है, इन तमाम चीजों को आज के जो है इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले इस विवाद को अगर आपको समझना है तो छोटा सा एक घटना को आप रिलेट करके समझिएगा। ठीक उसी प्रकार से जैसे कि स्कूल और कॉलेजेस में जो है आपका दो गुटों में झगड़ा हुआ करता है। आप अक्सर देखे होंगे किसी भी मुद्दे, किसी भी बात को लेकर के, या आपके सोसाइटी में, मोहल्ले में दो गुटों के बीच में, लड़कों के बीच में या किसी और के बीच में झगड़ा हुआ करता है। दो अलग-अलग गुट आपस में लड़ते हैं। इसको समझने के लिए आसान तरीके से आपको क्या समझना होगा, पहले ये कि यूक्रेन और आपका जो है ये जो है आपका रसिया है क्या। यूक्रेन आपको यहाँ पे यूरोपियन एक कंट्री है, यूरोप का एक देश है जो कि कभी आपका जो है रूस का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1917 ईस्वी में आप सभी को पता है कि आपका जो है रूस की क्रांति हुई थी और उस रूस की क्रांति में ये जो यूक्रेन है अपने आप को स्वतंत्र करने के लिए कह दिया और ये रूस से अलग हो गया। फिलहाल आखिर ये विवाद क्यों, इतना मुद्दा क्यों फैल रहा है, आखिर इसको समझिएगा। देखिए, यूक्रेन जो है वर्तमान में आपका नाटो का सदस्य बनना चाहता है। नाटो है क्या? नाटो एक पश्चिमी देशों का एक समूह है जो अगर किसी के पास कोई समस्या हो उन देशों में से तो वो उस, उसके लिए जो है सामने खड़े हो जाते हैं। नॉर्थ अटलांटिक ट्रेडी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना, ये आपका नाटो है। अगर नाटो के देश की बात करें तो जितना भी आपको ये कलर का जितना भी देश दिख रहा है, आपका कनाडा हो गया, अमेरिका हो गया, फ्रांस हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये तमाम देश जो है नाटो का सदस्य है। और यूक्रेन क्या चाहता है कि वो भी जो है आपका नाटो का सदस्य बन जाए। आखिर यूक्रेन चाहता क्यों है कि वो नाटो का सदस्य बने? यूक्रेन इसलिए चाहता है क्योंकि जब से आपका स्वतंत्रता मिला है यूक्रेन को, लगातार उस पर रसिया जो है किसी न किसी प्रकार का दबाव बनाते आता है। तो यूक्रेन चाहता है कि वो भी मजबूत दिखे, किसी भी प्रकार से अगर कभी रूस को लेकर के झगड़ा हो जाए तो रूस के साथ अगर झगड़ा हो तो नाटो उसको पूरा के पूरा मदद करे। नाटो भी चाहती है कि यूक्रेन जो है नाटो का सदस्य बने। ऐसा इसलिए चाहती है कि नाटो का जो बहुत सारा देश है, इससे इसके जो इसके सदस्य हैं वो रूस के इर्द गिर्द हैं और इसमें विशेष प्रकार से लीड कर रहा है इसका अमेरिका। और अमेरिका भी जो है वो रूस को जो है चारों तरफ से घेरना चाहता है, हालांकि मतलब किनारे से जो हिस्सा इसके कवर में आ सकता है, और बहुत सारे देश जो है आपका वो इससे घिरा हुआ भी है। 1917 ईस्वी में जो है आप सभी को पता है कि रूस की क्रांति हुई थी। रूस की क्रांति में जब उस समय रूस में कई सारे, जिसको कि आप सोवियत संघ कहते हैं, जब कई सारे देश हुआ करते थे वैसे समय में यूक्रेन ने विद्रोह कर दिया और विद्रोह करके कहा कि मैं स्वतंत्र रहना चाहता हूं। 1917 ईस्वी में रूस से अलग हो गया यूक्रेन। हालांकि मात्र तीन ही साल में आपका वापस से उसे मिलना भी पड़ा, लेकिन आगे चल करके ये स्वतंत्र रहे। लेकिन दबाव तो लगातार जो है वो रूस के तरफ से बनता ही जा रहा था। मैं आपको ये मैप में दिखाना चाहूंगा कि किस प्रकार से जो है आपका ये ब्लैक सी, ये आपका जो है यहां से जो है घिरा हुआ आपका ये यूक्रेन है और इस तरफ आपका रूस है। तो अभी फिलहाल की स्थिति क्या है ये समझिएगा। अभी वर्तमान में रूस जो है तीन तरफ से जो है अपने पोत को भेज करके और आपका यूक्रेन को कवर किए हुए है। जितना भी है सैनिक को भेज करके यूक्रेन को कवर किया हुआ है। एक्चुअली देखिए यूक्रेन जो है वो इस तरीके से फंस चुका है अभी वर्तमान में। जैसे कहा जाता है ना कि कुछ चीजें ऐसी होती है कि गला में डाल लो तो ना तो अंदर डालने का आपका जो है वो स्थिति बन जाता है, ना तो बाहर निकालने का। यूक्रेन अभी फिलहाल क्या है कि वो चाह रहा है कि इसको आकर के बाकी देश वाले मदद करें। नाटो का सदस्य वाकई मदद भी करना चाहता है। फिलहाल अभी यूक्रेन नाटो का सदस्य बना नहीं है और रूस चाहती भी नहीं है कि ये नाटो का सदस्य बने, क्योंकि अगर ये नाटो का सदस्य बन जाता है यूक्रेन तो रूस के लिए जो है आपका बड़ा खतरा होगा। वो खतरा क्यों होगा? क्योंकि आपका जो है नाटो के जितने भी सदस्य वाले देश हैं उससे ये रूस घिर जाएगा और अगर किसी भी प्रकार से छोटे से छोटे देश को भी कोई दिक्कत होगा तो टोटल नाटो का सदस्य मिल करके और रूस के खिलाफ जंग में आ जाएगा। खास करके अमेरिका चाहता है ऐसा, क्योंकि अमेरिका भी तो है आपका नाटो का सदस्य, वो चाहता है कि अगर यूक्रेन मिल जाए तो अमेरिका का भी जो पुराना बदला है या अमेरिका के मन में भी ऐसी भावनाएं आए कि रूस के विरुद्ध हम आए तो इसका भी मदद इसको मिलेगा, जबकि रूस कभी भी इसको गंवाना नहीं चाहता है। आपको पता होना चाहिए रसिया के रसिया के लिए यूक्रेन को गंवाना ठीक वैसा ही होगा जैसे एक शरीर से उसका सिर का अलग हो जाना। व्लादिमीर लेनिन ने कहा था इस लाइन को कि अगर रसिया से यूक्रेन अलग हो जाता है और खास करके अगर नाटो में मिल जाए तब तो और ज्यादा वैसे ही जैसे किसी शरीर में से कोई सर गायब हो जाए, कोई मतलब नहीं बनता है उसी प्रकार के। फिलहाल का ग्राउंड रिपोर्ट आपको मैं बताता हूं कि अभी फिलहाल जो है लगातार धमाका पे धमाका करना शुरू कर दिए हैं रूस। रूस बिल्कुल नहीं चाहता है कि यूक्रेन किसी भी प्रकार से नाटो का सदस्य बने, जबकि यूक्रेन लगातार इस प्रयास में रहा है कि वो नाटो का सदस्य बने ताकि आगे चल करके अगर रसिया से कोई विवाद हो तो वो आपका उसमें निपटा जा सके उससे। फिलहाल एयरबेस पे धमाका करना शुरू कर चुके हैं व्लादिमीर पुतिन वगैरह, तो आप समझ सकते हैं कि रूस एक प्रकार से प्रहार शुरू कर चुका है। आपका घेरे हुए भी लगातार है उसके पोत और लगातार बमबारी वगैरह चल, चल, चलाई जा रही है। अब मुद्दा यह आता है कि आखिर ये यूक्रेन पे अगर इस प्रकार से करते रह गया तो कौन सा देश किसके साथ में आएगा।
क्या विश्व के और अन्य भी देश उसको मदद करने के लिए आएंगे? अभी तो यूक्रेन जो है वो नाटो का सदस्य भी नहीं बना है। अगर ये बन जाता तब तो सामने नाटो का सारा का सारा सदस्य, सारा देश, चाहे ब्रिटेन की बात करें, फ्रांस की बात करें, अमेरिका की बात करें, कनाडा की बात करें, सब के सब जो है वो रूस के विरोध में आ जाता। फिलहाल सबसे बड़ा मुद्दा अभी यही चल रहा है। हालांकि ऐसे सूत्रों के मुताबिक कहा जा रहा है न्यूज मीडिया और तमाम चीजों को देख करके कि बिल्कुल ब्रिटेन, फ्रांस, कनाडा और आपका अमेरिका यूक्रेन के तरफ से मदद करने के लिए आएंगे। अब मुद्दा एक और सामने आ गया। मुद्दा ये आपका सामने आ गया कि यूक्रेन में लगभग जो है बीस हजार भारतीय रहते हैं, इसमें से ज्यादातर आपके जो है वो छात्र हैं, ठीक है ना। बीस हजार भारतीय रहते हैं। पुतिन साहब तो लगातार जो है बम धमाका और ये वार करना शुरू कर चुके हैं। वो ये नहीं देखे कि वहां कौन से देश के कितने व्यक्ति आपके रह रहे हैं। बीस हजार लोग आपका जो है यहाँ पे यूक्रेन में भारतीय रहते हैं, जिसमें से चार हजार लोगों को वापस बुलाया जा चुका है जब से ये माहौल गर्म हुआ है तब से। अभी भी सोलह हजार लोग जो है यूक्रेन में मौजूद है भारतीय। ऐसा अभी न्यूज आया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है आपके व्लादिमीर पुतिन से जो है अभी जो है बातचीत करेंगे और इस मुद्दे को सुलझाएंगे और भारतीय लोगों का और यहाँ के मोदी जी और तमाम जो भी है यहाँ के, उनका सबसे पहले मुद्दा, हालांकि राजनाथ सिंह जी ने भी इस बात को कहा है कि मेरा सबसे पहला मुद्दा ये होगा कि जितने भी भारतीय यूक्रेन में है उसको वापस बुलाने की आवश्यकता है सबसे पहले, क्योंकि धमाका इस कदर है कि लोगों के बीच में डर का माहौल लगातार बना हुआ है। अब क्या असर होगा भारतीय लोगों पे, क्या असर पड़ेगा भारत पे, यूक्रेन पे ये आक्रमण के बाद, क्या इसे विश्व युद्ध कहना ठीक होगा? फिलहाल तो अभी दो ही देश है, देखते हैं किस प्रकार से इसमें और अन्य देश भी मिलते हैं। हालांकि ये उम्मीद किया जा रहा है कि नाटो के जितने भी सदस्य देश हैं वो मदद करने के लिए आएंगे यूक्रेन को, और अगर वो मदद करने के लिए आ गए यूक्रेन को, जैसे कनाडा, जैसे अमेरिका, फ्रांस और जर्मनी, ये तमाम, तो समझ लीजिए कि एक प्रकार से विश्व युद्ध का जो है ये रूप ले लेगा। इस विश्व युद्ध में जो है भारत किस तरफ से होंगे, क्या इसमें शामिल होंगे या फिर नहीं होंगे, अभी भी जो एक सस्पेंस बना हुआ है। आज रात को मोदी जी जो है बात करने वाले हैं पुतिन साहब से, खास करके ये बात इस मुद्दे पे होगी कि जो भारतीय लोग यूक्रेन में फंसे हुए हैं पहले उसको वापस भारत में लेकर के आया जाए और उसके बाद पुतिन चचा आप आराम से बम धमाका करते रहिएगा, कम से कम भारतीय लोगों को वापस लेकर के आने दीजिए। भारतीय अर्थव्यवस्था पर इसका बड़ा असर होने वाला है अगर दोनों के बीच में विवाद होता है। पेट्रोलियम और इससे संबंधित जो भी पदार्थ हमारे यहाँ जो है आयात होती हैं उन सब का जो है एक तरीके से कह सकते हैं हमारे लिए आ, उनका जो है आ, हमारे लिए जो है एक कह सकते हैं मुश्किल में वो चीजें पड़ सकती है। क्या होता है इसका असर, क्या वे विश्व विश्व युद्ध का रूप लेता है या नहीं लेता है, भारत इसके साथ सम्मिलित होंगे, ये तमाम चीजों को देखने के लिए आप जुड़े हुए रहेंगे। हम फिर से नए एपिसोड में आपको तमाम चीजों को अपडेट करेंगे। Thank you so much, बहुत सारा प्यार, थैंक यू.